हाय फ्रेंड्स, आज मैं फिर से एक आप सबके लिए नए स्वेटर की डिज़ाइन लेकर आई हूँ। बिल्कुल ही नया है ये। इस तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा और हमारे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो आइए शुरू करती हूँ इसको बताना। देखिए ये जो डिज़ाइन है ये हमने यहाँ से यहाँ तक ये छब्बीस फंदे डाल रखे हैं। तो इसको पहले हम क्या करेंगे, ये देखिए ये एक दो तीन चार पाँच छ सात आठ नौ, ये नौ फंदा सीधा सीधा बुन लिए सीधे के सिलाई में। और फिर अब देखिए ये एक दो, ये दो जो फंदा है इसके हम साइड से लेंगे फंदे को, इसमें से नहीं इसके साइड से लेंगे ऐसे करके, ये देखिए इस तरह। तो एक फंदा निकाल लिए इसको और फिर धागे हम अपने तरफ रखेंगे और इन दो फंदे को लेकर हम एक कर देंगे यहाँ पर इस तरह। फिर धागे पीछे करेंगे और यहाँ से इन दोनों को साइड से हम निकालेंगे इस फंदे को। ये बहुत ही प्यारा डिजाइन है और देखिए इसको पूरा वीडियो को। और फिर देखिए ये धागे हम अपने तरफ किए और ये दो फंदे को लेकर हम एक कर दिए यहाँ पर। फिर धागे हम पीछे करेंगे और ये देखिए एक दो तीन चार पाँच छ सात आठ नौ, यहाँ पर हम ये देखिए यहाँ पर यहाँ से यहाँ तक ये आठ फंदा सीधा ले लिए। यहाँ पर हम नौ फंदा इसलिए सीधा लिए थे कि एक फंदा ये सिलाई में आ जाता है तो एक फंदा हम एक्स्ट्रा ही लेते हैं। कभी भी स्वेटर जब बनाते हैं तो इधर और इधर दोनों साइड में हम एक फंदा एक्स्ट्रा लेते हैं। तो ये देखिए ये जो है अब इन दोनों के बीच में यहाँ से हम निकालेंगे इस फंदे को इस तरह और फिर धागे अपने तरफ रखेंगे और यहाँ पर हम दो को एक करेंगे ऐसे करके। फिर धागे पीछे किए और इसको ये देखिए अब इन दोनों के साइड से हम निकालेंगे। हमेशा जब भी इस डिज़ाइन को आएंगे सीधे के तरफ से तो ये दो फंदा को लेकर हम एक करेंगे और इसके साइड से हम निकालेंगे। और ये एक किनारे का है तो हम इसको सीधा सीधा बुन लिए। अब पीछे के सिलाई में ये सारे के सारे फंदे उल्टा बुनना है इस तरह। ये देखिए पीछे के जो सिलाई है सारे फंदे हम इस तरह बुनेंगे। इस बार सारे फंदे हम उल्टा उल्टा बुनेंगे।
ऐसे करके। अब देखिए इसको फिर हम सीधे की तरफ से पीछे के सिलाई कंप्लीट हो गया, फिर सीधे की तरफ से ये दो फंदा हो गया। ये देखिए तीन चार पाँच छः सात आठ, ये इस बार आठ फंदा ले लिए सीधा। और हम इसको क्या करेंगे, ये देखिए यहाँ से, ये देखिए यहाँ से यहाँ तक ये सात फंदा हो गया। अब हम इसको इसके साइड से देखिए दोनों फंदे के हम साइड से लेंगे फंदा और फिर धागे अपने तरफ रखेंगे और ये दो फंदा को हम एक करेंगे उल्टा बुन के सीधे के सिलाई में, फिर धागे पीछे किए और इन दोनों के साइड से हम इस फंदे को निकालेंगे ऐसे और फिर धागे अपने तरफ रखेंगे और इन दो फंदे को उल्टा बुन के हम एक करेंगे इस तरह, फिर धागे पीछे किए। अब इस बार जो है यहाँ पर देखिए ये वाला फंदा जो है इसको हम उल्टा बुनेंगे, एक फंदा उल्टा बुनने के बाद फिर हम धागे पीछे करेंगे और ये एक दो तीन चार पाँच छः सात, ये सात फंदा सीधा सीधा बुन लिए यहाँ से यहाँ तक। अब फिर देखिए इसको एक फंदा सीधा, अब इस पर इस वाले फंदे में आ जाएगा ये ना, तो इसके साइड से हम निकालेंगे, ये देखिए इस तरह, और फिर धागे अपने तरफ रखेंगे और फिर ये दो को एक कर दिए उल्टा बुन के, फिर धागे पीछे किए और इन दोनों के साइड से हम निकालेंगे इस बार, तो ये देखिए, और फिर धागे हम अपने तरफ रखेंगे। ये जो फंदा है इसको देखिए इसके साइड से हम निकाले दोनों को इस तरह, और फिर धागे अपने तरफ रखेंगे और इन दो फंदा को हम एक करेंगे यहाँ पर, ये दो फंदा को एक कर दिए और फिर ये जो फंदा है इसको हम सीधा उल्टा बुनेंगे ऐसे करके, और फिर ये किनारे का है फंदा तो इसको हम सीधा सीधा बुन लिए। और फिर पीछे के सिलाई जो है सारे के सारे ये जो है ये देखिए यहाँ पर ये धागे पीछे किए और एक फंदा इधर से जो हम उल्टा बुने थे अब पीछे के सिलाई में हम इसको सीधा बुनेंगे एक फंदा को, फिर ये बाकी जो सारे फंदे हम उल्टा उल्टा बुनेंगे। और फिर हम जब यहाँ आएंगे यहाँ पर तो ये एक फंदा जो हम सीधा बुने उल्टा बुने थे इसको, ये वाला फंदा, अब हम इसको इधर से भी सीधा बुनेंगे, बाकी फंदे हम सारे उल्टे उल्टे बुनेंगे। अब देखिए ये जो डिज़ाइन है ये ऐसे तिरछे जाएगा, तो हम जब भी सीधे की तरफ आएंगे तो एक फंदा हम इसमें से इधर ले लेंगे और एक फंदा यहाँ पर ये ये वाला फंदा यहाँ पर आ जाएगा, तो इधर बढ़ेगा और इधर घटेगा। तो ये इस तरह से डिज़ाइन बनेगा। एक बार और बताती हूँ मैं। देखिए ये जो सीधा वाला फंदा है इसको हम इसमें ले लिए इस बार, तो अब हम यहाँ से निकालेंगे, ये दोनों फंदे के साइड से निकाल के, और ये धागे हम अपने तरफ रखेंगे और यहाँ पर दो को एक करेंगे उल्टा बुन के, और फिर अब हम इसको भी ये देखिए फिर यहाँ पर धागे पीछे किए और इस वाला फंदा को हम इसमें ले लेंगे। तो इस तरह हम इसमें इसके साथ हम काउंट करेंगे इसको, तो ये अपने आप ऐसे ये तिरछे तिरछे बन के जाएगा डिजाइन। देखिए इसको इन दोनों फंदे को साइड से ले लिए फंदा और फिर ये दो को एक करेंगे यहाँ पर, ये देखिए दो को एक कर दिए और फिर धागे अपने साइड रखेंगे। अब यहाँ पर पिछले सिलाई में हम यहाँ पर ये जो उल्टा एक फंदा बुने थे, अब यहाँ पर हम दो फंदा उल्टा बुनेंगे ऐसे। इस तरह यहाँ पर उल्टा वाला फंदा जो है ये बढ़ेगा और सीधा वाला फंदा ये अपने आप घटते जाएगा। तो इस तरह से ये डिज़ाइन बनेगा। एक बार और बता देती हूँ इसको। देखिए इस ये जो है ये तीन फंदा हो गया, चार पाँच छः, इस बार छः फंदा हम सीधा बुने और यहाँ से देखिए ये वाला सीधा वाला फंदा इसमें आ गया, तो हम यहाँ से इसको साइड से इन दोनों फंदे को साइड से निकालेंगे फंदे को और ऐसे बुन के फिर हम धागे अपने तरफ रखेंगे और यहाँ पर दो को एक कर दिए और फिर धागे पीछे करेंगे। अब इन दोनों फंदे के साइड से हम निकाल लिए एक फंदा, फिर देखिए धागे अपने तरफ रखेंगे और ये दो फंदा को एक कर दिए यहाँ पर और फिर धागे हम अपने तरफ रखेंगे। अब यहाँ पर हम दो फंदा उल्टा बुनेंगे और एक फंदा ये सीधा सीधा हो गया। और पीछे के सिलाई में जो फंदा हम इधर से उल्टा बुने हैं उधर से इधर से सीधा बुनना है और जो बाकी सारा फंदा हम उल्टा उल्टा बुनेंगे। देखिए ये बन गया, पूरा कंप्लीट हो गया और ये कितना सुंदर लग रहा है। अब देखिए यहाँ से ये जो निकला है, अब यहाँ से निकलते हुए ये जाएगा ऐसे ऐसे ये डिज़ाइन है। तो उम्मीद करती हूँ आप सबको बहुत ही पसंद आया होगा ये डिज़ाइन। तो हमारी वीडियो को देखते रहिए और सब्सक्राइब अगर नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए। बेल आइकन को भी साथ ही साथ दबा लीजिए ताकि मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और स्वस्थ रहें, खुश रहें। फिर मिलती हूँ मैं दूसरे वीडियो में नए डिज़ाइन के साथ।